हनुमान जयंती है, कल पूर्णिमा है और इसका एक विशेष महत्व है। ये जो हनुमान जयंती आती है, जो पूर्णिमा आती है, इस समय आप अपनी समृद्धि के लिए बहुत बड़े उपाय, बहुत छोटे से उपाय में बहुत बड़ी समृद्धि के लिए कामना कर सकते हैं। इसीलिए आज मैं आपको टैरो के उपाय के जो मैं निकालती हूँ, जिस तरह से मैंने टैरो को अपनी इंडियन एस्ट्रोलॉजी के साथ एसोसिएट किया हुआ है और उसी के कई सारे टोटके छोटे-छोटे जो हैं वो टैरो के हैं जो मैं आपको आज बताने जा रही हूँ। हनुमान जी के बारे में आप सभी जानते हैं कि रामायण की जो पूरी कथा है उसमें और रामचरितमानस में हनुमान जी का क्या पूरा इम्पोर्टेंस रहा है। हनुमान क्या है, उनके कैरेक्टर को जब हम देखते हैं तो वो है भक्त, और भक्त के पास क्या होता है, वो होता है समर्पण। तो आप देखिए हमारे जीवन में एक बहुत बड़ी शिक्षा हमें देते हैं हनुमान जी कि किस तरह से अपने जीवन में आस्था और विश्वास के प्रति जब आपका समर्पण समग्र होता है, 100% होता है, तो आपके लिए जीवन बहुत आसान हो जाता है। बहुत असीमित ऊर्जाओं के मालिक होने के बाद में भी जब उन्हें ये चीज़ का बहुत ज़्यादा भान नहीं था कि क्या शक्तियाँ उनके पास है, और जब उनको वो शक्तियाँ याद दिलाई गईं, इसी तरह आप देखिए कि जीवन में हर व्यक्ति के पास अपने गोल कंप्लीट करने की क्षमता होती है, लेकिन क्या होता है कि ये गोल कंप्लीट करने की क्षमता होती है पर हम कर क्यों नहीं पाते हैं? क्योंकि हमें हमारी ऊर्जाओं का ही पता नहीं होता है कि किस तरह से हमारी जो ऊर्जाएं हैं, हमारी जो शक्तियां हैं, उनका हमें पहले तो स्मरण करना है और फिर उस पर वर्किंग करनी है, मतलब उसको कैसे यूटिलाइज करना है। तो सबसे महत्वपूर्ण चीज़ जो मैं आपको आज कहने जा रही हूँ कि जब हम हनुमान जी की पूजा आराधना की बात करते हैं तो हम स्वयं की ऊर्जाओं को भी स्मरण करने यानी याद रखने की, एक मनुष्य की क्या क्षमता है, क्या ऊर्जाएं हैं, इससे भी आप नहीं कट सकते। आपको याद रखना पड़ेगा कि एक जो हर व्यक्ति में एनर्जी है, हर व्यक्ति में वो क्षमता है, वो ऊर्जा है, लेकिन हम वहाँ तक पहुँच नहीं पा रहे हैं क्योंकि हमें विश्वास नहीं है, हमें याद नहीं है कि हमारी क्षमताएं क्या है। तो हमें सबसे पहले क्या करना पड़ेगा, जब हम इस बड़ी ऊर्जा के बारे में बात करते हैं, कलयुग में आप जानते ही होंगे कि कलयुग में जिन आ, कुछ देवताओं को ये चीज़ कही गई है कि वो कलयुग में भी आ, उपस्थित होंगे, उसमें से हनुमान जी जो हैं वो एक one of the deity Hanuman ji is, जो कि कलयुग में भी आपको उनकी प्रेजेंस, उनकी एनर्जी की प्रेजेंस आप फील कर सकते हैं। He is the only god this way that you can feel the energy.
सो, यदि हम बात करें कुछ लोगों के जब मैं कार्ड्स देखती हूँ तो देखती हूँ कि उनको उस ऊर्जा की आवश्यकता है जिसके बारे में उनको पहले तो पता चले, पता चलने के बाद में वो जो है ज़्यादा से ज़्यादा अपनी क्षमताओं का उपयोग कर सकें। आप सभी से मैं रिक्वेस्ट कर रही हूँ, जितने भी लोग अभी ऑनलाइन हैं, प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए ताकि मैं आपके क्वेश्चन ले पाऊँ। आपको शेयरर का बैच मिलना चाहिए, जैसे जय किशन जी को मिला है, बैच मिल गया है इनको, और हम इनका क्वेश्चन लेंगे, लेकिन आपको कीप पोस्टिंग योर क्वेश्चन, क्योंकि अभी मैं हनुमान जी का मैनेजमेंट और हनुमान जी से रिलेटेड रेमेडीज़ के बारे में बात करके फिर आपके लिए पूरा लाइव टैरो कार्ड रीडिंग का सेशन करने वाली हूँ। तो आप लोग जो है जयप्रकाश जी, जय कृष्णा जी, आप अपनी जो है पोस्ट करते जाइएगा। हमारा जैसे ही सेशन खत्म हो, ये जो आपने लिखा है पूरा डेट ऑफ बर्थ और टाइम प्लेस का आवश्यकता नहीं, डेट ऑफ बर्थ भी आपने दिया है और अपना क्वेश्चन भी। Not getting sight since, okay, तो आप अपने क्वेश्चन भी देते जाइएगा। जितना स्पेसिफिक आप क्वेश्चन पूछेंगे उतना स्पेसिफिक आपको टैरो आंसर देगा। उसके पहले हम बात कर रहे हैं हनुमान जी की ऊर्जाओं के बारे में और उनकी भक्ति के बारे में। कल हनुमान जयंती है, तो आप ऐसा क्या कर लें कि भाग्य में एकदम से जो है चमक आ जाए। जी हाँ, ये बिल्कुल सही है, ये हंड्रेड परसेंट सत्य है कि जब भी आपको अपने व्यापार में, अपने कर्म क्षेत्र में आप कोई नौकरी करते हैं, आप कहीं नौकरी नहीं कर रहे लेकिन आप नौकरी तलाश कर रहे हैं, आप रोजगार की किसी भी परेशानी में हैं, तो आपको हनुमान जी की आराधना करनी ही चाहिए। क्योंकि आप यदि उस समय वो आराधना करते हैं जिस समय आपको बिल्कुल आवश्यक है, तो आप देखेंगे कि आपको उसका कितनी जल्दी फल मिलता है। मैं कुछ रेमेडीज़ आपको बताने वाली हूँ आज, बहुत छोटी-छोटी रेमेडीज़ हैं जो आप आज, आज अभी इसी वक्त से शुरू कर सकते हैं। कल हनुमान जयंती है, कल कर सकते हैं और बहुत आसानी से आप जो है अपने जीवन के लक्ष्यों को प्राप्त कर सकते हैं। वो प्लीज़ शेयर करते जाइए। हमारा भी जो लाइव कार्यक्रम चल रहा है आप इसको शेयर करते जाइए। शेयर करने से ये ज़्यादा लोगों तक पहुंचेगा और लोग हमसे जुड़ेंगे और हम जो है इसको ज़्यादा लोगों को आंसर कर पाएंगे। Geeta, again I am just telling you, please share and get a sharer batch. Manisha ji को भी मैं कहूँगी कि आप शेयरर बैच लीजिए and then we will do your readings also.
ठीक है, हम शुरू कर रहे हैं। अब फाइनली काफ़ी लोग जुड़ गए हैं तो मैं शुरू कर रही हूँ रेमेडीज़ को। जैसे हमारी जो हनुमान जयंती की रेमेडीज़ हैं, इसमें मैंने आज एक मंत्र लिखा है। आप देखेंगे कि मेरे जो वीडियो है इसमें मैंने डिस्क्रिप्शन में एक मंत्र लिखा है। इस मंत्र को जो है वो आप पढ़ सकते हैं। कल जो है सूर्योदय के साथ आपको क्या करना है, कल थोड़ा सा एक रूटीन अपना ऐसा रखिए आप जिसमें कि आप सुबह थोड़ा जल्दी उठ सकें। कल पूर्णिमा है, सुबह जल्दी उठने के साथ एक चीज़ और करें, सूर्य के सामने आप संकल्प लीजिए कि आप आज हनुमान जयंती, आज पूर्णिमा, जो भी आपका नाम है, गोत्र है, ये बोलकर कि मैं अपना नाम गोत्र पूरा प्रोनाउंस करने के बाद हाथ में जल लेके सूर्य के सामने संकल्प कीजिए कि आज पूर्णिमा का, जिन लोगों को मैं बताती हूँ कि पूर्णिमा का व्रत आप कर सकते हैं उनको पूर्णिमा का व्रत करना चाहिए, जो नहीं कर सकते कोई बात नहीं, शाम का भोजन चंद्र दर्शन के बाद कीजिए सबसे पहले। दूसरी बात कि हनुमान जी का जो मंत्र मैंने वहाँ पे लिखा हुआ है डिस्क्रिप्शन में ज़रूर सब लोग देख लें। डिस्क्रिप्शन में बिल्कुल स्पष्ट रूप से आज मैंने उस मंत्र से ही शुरू किया है और आप कहेंगे तो मैं मंत्र आपके लिए एक बार जो है वो पढ़ कर भी बता दूंगी, लेकिन उससे अच्छा है कि आप उसमें देख लें, लिखा हुआ है, बहुत सिंपल मंत्र है हिंदी में, तो कोई आपको दिक्कत नहीं होगी। दूसरी बात आपको क्या करनी है, जब संकल्प लें तो कहें कि हनुमान जयंती है और मेरे इस कार्य सिद्धि के लिए डॉट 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 जो भी आपका काम हो, किसी एक काम से के लिए आप जो है कल सुबह संकल्प करें कि मेरी इस कार्य सिद्धि के लिए, यदि आपके ऊपर बहुत ज़्यादा कर्जा है, यदि आप जो है अपना, जैसे आपने कहा कि घर बनाना चाहते हैं, जैसे आप अपने बच्चों की शादी को लेकर परेशान हैं, जैसे आप अपनी फाइनेंशियल कंडीशन को लेकर परेशान हैं, तो अपने कर्म के बारे में बोलिए, स्पेसिफिक बोलिए कि मुझे नौकरी मिल जाए और इस तरह की नौकरी मुझे चाहिए, ये मुझे चाहिए, जो भी चाहिए उसको एक स्पेसिफिक उसमें बोलिए। जब आप स्पेसिफिक बोलेंगे तब आपकी वो मनोकामना, वो विश जो है पूरा करने में इस अस्तित्व को, इन ऊर्जाओं को भी मदद मिलेगी। तो उनको समझने में आप यदि मुझे कोई बात भी कहना चाहते हैं, जैसे मैं आप सभी को कहती हूँ कि प्लीज़ जो है आप अपने प्रश्न को एकदम स्पष्ट तौर से पूछिए, ऐसा नहीं कि कुछ भी लिख दिया है और मुझे समझ में आ जाएगा तो I am also not God, लेकिन I am just एक मीडियम हूँ मैं आप सबके सामने, इसीलिए मैं बता रही हूँ कि आप जो है अपने प्रश्नों को स्पष्ट पूछें, वैसे ही अपनी प्रेयर्स को स्पष्ट रखें। तो आप ये कहिए कि मैं आज अपना पूरा नाम लेकर, जैसे भी मैंने बताया वैसे अपनी पूरी विश को बोल दीजिए, और उस दिन आप ये जो मंत्र है इसके 108 टाइम जो है इसका प्रोनाउंसिएशन कीजिए, आठ एक सौ आठ बार चैंटिंग कीजिए, आपको याद हो जाएगा। शाम के वक्त जो है वो आप चंद्र दर्शन करिए, हनुमान चालीसा का पाठ कीजिए, घर में हनुमान जी के लिए पहले दीपक जलाइए और फिर आप जो है भोजन करिए। तो ये आपका एक हनुमान जी का, हनुमान जयंती का आपका एक कंप्लीट वो हो जाएगा। लेकिन यदि कोई इस तरह की विश है आपकी जो कि बिल्कुल ही आप बार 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 कोशिश कर रहे हैं और नहीं हो पा रही है, तो मैं आपको सजेस्ट करूंगी कि जब लॉकडाउन खुल जाए तो आप दिन में एक बार आप हनुमान मंदिर ज़रूर जाएं, दिन में नहीं शाम के समय जाएं, सात से साढ़े सात के बीच में, और हनुमान जी को जो है वो आप एक चमेली के तेल का दीपक जलाएं। यदि पूर्णिमा आपने पांच पूर्णिमा, जैसे कल एक पूर्णिमा है लेकिन कल लॉकडाउन है तो आप मंदिर जाके चोला वगैरह तो नहीं चढ़ा सकते हैं। कई लोग होता है जो ये आप कोशिश कर सकते हैं कि आप पंडित जी को फ़ोन कर दें, आप वहाँ पे कुछ कंट्रीब्यूट कर दें और कहें कि आप ये चोला हमारी तरफ से आज चढ़ा दीजिए, ये यदि संभव हो तो आप ये कर सकते हैं, घर बैठ के ही हो जाएगा। दूसरी बात कि आप जो चोला चढ़ाने की प्रोसेस है वो चमेली के तेल से ही होता है, वो बहुत प्रिय है हनुमान जी को, और लाल फूल हनुमान जी को भी प्रिय है, सिंदूर उनको भी प्रिय है। तो जो देवी को अर्पित होने वाली चीज़ें हैं वो हनुमान जी को भी बहुत प्रिय है। और इसके पीछे एक कहानी है कि एक बार आ, क्या हुआ कि ये कहानी जो मैं सुना रही हूँ आपको बता रही हूँ कि सिंदूर का महत्व क्या है हनुमान जी के लिए, ताकि मैं आपको सिंदूर से संबंधित विधियाँ बता पाऊँ कि उस सिंदूर का क्या महत्व होता है जो हनुमान जी के ऊपर चढ़ता है। जब माँ सीता एक बार श्रृंगार कर रही थी तो माँ सीता को उन्होंने देखा, हनुमान जी आ, उनके कक्ष की तरफ गए और देखा उन्होंने कि माँ सीता अपनी मांग में जो है सिंदूर लगा रही हैं। तो हनुमान जी ने उनसे पूछा कि माँ आपने ये क्या लगाया है, और तो माँ ने बताया कि ये जो है सिंदूर है। फिर हनुमान जी ने पूछा इसका क्या महत्व है, आप ये क्यों लगाती हैं? तो उन्होंने कहा इससे आपके प्रभु राम जो है वो प्रसन्न होते हैं, वो मुझे प्रेम करते हैं, वो मेरे ऊपर एक स्नेह रखते हैं और मैं मेरा जो है मैं उनकी एक लंबी आयु के लिए भी ये करती हूँ। लंबी आयु यानी कि मैं उनकी भी एक समृद्धि और उसके लिए जो स्वास्थ्य है उसके लिए कामना करती हूँ और उनका मेरे ऊपर प्रेम बना रहता है इस सिंदूर के कारण। बस इतना सुनना था और हनुमान जी जो हैं वो गए और पूरा अपने आप को उन्होंने जो है सिंदूर में भर लिया पूरे। उन्होंने कहा कि यदि माँ एक लाइन लगा के भगवान का, प्रभु का स्नेह पा सकती हैं तो मैं क्यों नहीं, मैं पूरे शरीर पे लगा लेता हूँ। हनुमान जी पर श्री राम का विशेष विशेष स्नेह था, लेकिन ये चीज़ देखकर तो वो अभिभूत ही हो गए कि भक्त जो होते हैं वो इस तरह होते हैं अपने प्रभु को प्रसन्न करने के लिए। बेसिकली ये चीज़ हमें क्या सीख देती है कि जब हम किसी के बारे में सोचते हैं, जब हम प्रेम में होते हैं, किसी के स्नेह में होते हैं, उनकी श्रद्धा रखते हैं, सम्मान रखते हैं, तो हम उनकी खुशी के ख्याल में सब कुछ करते हैं। ये एक बहुत सुंदर इसका चरित्रा चरितार्थ देखेंगे आप इस कहानी का। और ये जो सिंदूर है जिसके बारे में ये पूरी कहानी मैंने आपको सुनाई है, उसका सबसे बड़ा कारण ये है कि ये जो सिंदूर है ये बहुत सारी आपकी मनोकामनाओं को पूर्ण करने में सहयोगी होता है। बहुत बहुत सारी विधियां हैं हनुमान जी को पूजने की, पूजा करने की, और उनकी जो एनर्जी है जिससे जो क्या होता है कि तत्काल प्रभाव से काम करती है हनुमान जी की जो एनर्जी है, जब आप उसको कॉल करते हैं एक तरह से, या जो वर्शिप है मैं उसको मानती हूँ कि आप उस एनर्जी को कॉल कर रहे हैं अपनी हेल्प के लिए, अपनी मनोकामना पूर्ण करने के लिए, तो आपको भी कुछ कर्म करना होगा। एक्सचेंज में आपको पहले ही बता चुकी हूँ, फिर से कहूँगी ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो शेयर कीजिए। आपके प्रश्न मैं तभी ले पाऊँगी जब आपने वीडियो शेयर किया है ज़्यादा से ज़्यादा, और वीडियो शेयर करने के साथ साथ आपके वीडियो शेयर करने से यहाँ पे शेयरर बैच भी आया, कई लोगों के आया है, बहुत सारे लोग हैं जिनको आ गया है शेयरर का बैच। और जो लोग ये शेयरर का बैच है वो पुराने लोग भी हैं, नए लोग भी हैं। अपने जो जो शेयरर हैं वो please keep posting your questions again and again, तो जितने मुझे दिखते जाएंगे क्वेश्चंस उतने मैं लेते जाऊंगी। हमने सबसे पहले जो कहा है, मैं कोशिश करूंगी कि आज नए लोगों के क्वेश्चंस लूं, क्योंकि जो पुराने लोग हैं उनको शेयरर का बैच जल्दी मिल जाता है। तो प्लीज़ ट्राई टू पोस्ट, आप जो ये लाइव वीडियो चल रहा है, लाइव टेलीकास्ट को आप ज़्यादा से ज़्यादा ग्रुप्स में शेयर कीजिए। और नए जुड़ने वाले लोगों से मेरी गुजारिश है, मेरा जो है एक निवेदन है कि प्लीज़ पेज को लाइक कर दीजिए, क्योंकि पेज को आप लाइक करेंगे तो आपको शेयरर का बैच ज़रूर मिल जाएगा। इसलिए पेज को तुरंत लाइक कर दीजिए, पेज को फॉलो करने लगिए तो आपको इस तरह के अपडेट्स भी मिल जाएंगे। हम बात कर रहे हैं आज हनुमान जयंती, कल है पूर्णिमा, कल है, लेकिन आप क्या टैरो टोटके कर सकते हैं हनुमान जी को प्रसन्न करने के लिए और अपनी सफलता का दरवाज़ा खोलने के लिए। तो हमारी पहली जो चीज़ है वो इसी तरह से है कि क्या खास होगा लाइफ में, किस तरह से घर बैठे आप चीज़ों को नए तरीके से कर सकते हैं। तो अभी हम जो बात कर रहे हैं वो बात यही है कि जिस तरह से हनुमान जी के सिंदूर वाली कहानी मैंने आपको सुनाई, तो उनका जो सिंदूर है कई बार ऐसा होता है कि जब हम मंदिर जाते हैं, हम जाते हैं, हाथ जोड़ते हैं और आ जाते हैं, लेकिन ख़ास क्या होता है मंदिर में, सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ क्या होती है जब हम किसी भी मंदिर में जाते हैं, कम से कम आप अपना पाँच से दस मिनट का समय दीजिए वहाँ पे। और हनुमान मंदिर में स्पेशली आप जाएं सात से साढ़े सात बजे, आठ बजे शाम के समय जाएं, दिया जलाइए वहाँ पे, पाँच दस मिनट बैठिए, हनुमान चालीसा का पाठ कीजिए, भगवान श्री राम का नाम लीजिए, कम से कम 108 टाइम्स चैंट कीजिए, श्री जय श्री राम, श्री राम या जो भी आप बोलना चाहते हैं उस तरह से। और फिर आप देखिए कि आपके काम किस तरह से जल्दी जल्दी होते हैं। तो जब आप ये सारी प्रक्रिया करते हैं तो आपको समझ में आएगा कि आप किस तरह से नई ऊर्जाओं को भी ले रहे हैं, आपको नई ऊर्जाएं अपने जीवन में जो है वो प्रकाशमान होती हुई दिखाई देंगी। तो ये आज बात कर रहे हैं, इसमें मैंने आपको बताया कि आप पूरे दिन के लिए एक संकल्प ले सकते हैं। आप हनुमान मंदिर में जो है जब लॉकडाउन नहीं हो तब आप क्या कर सकते हैं कि पीपल के पत्तों की एक माला बनाई है जिसमें आप 21 पत्ते लें और उस पर जय श्री राम या राम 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 लिखकर सिंदूर से लिख दें उस पर राम, और वो माला जो है हनुमान जी के गले में डाल दीजिए। उसमें से कुछ पत्तों को आप लाके अपने घर पे भी रख सकते हैं। ये चीज़ आपकी सीधे सीधे आपकी आर्थिक वृद्धि के लिए है ये काम। ये पाँच से दस शनिवार भी आप कर सकते हैं, पाँच शनिवार, दस शनिवार, ग्यारह शनिवार आप जाएंगे ये प्रक्रिया, आप देखेंगे कि आपके जो काम रुके हुए काम है वो बहुत जल्दी होने लगे। दूसरी खास बात कि आप क्या करते हैं, कल आप मंदिर तो नहीं जा सकते, लेकिन आप घर पे ही भगवान हनुमान को जो है, भगवान राम को, हनुमान जी को साथ में आप उनकी पूजा करें और फिर आप हनुमान जी को जो है पान का बीड़ा जो होता है, पान कई बार घरों पे भी लगा होता है और कल नहीं हो तो कोई बात नहीं, आप एक सिंपल प्लेट में जो है उनको एक मीठे का भोग लगाएं। कल हनुमान जयंती है, हनुमान चालीसा का पाठ करें, बजरंग बाण का पाठ करें और आप देखेंगे आपके बहुत सारे काम हो जाएंगे। एक चीज़ और ख़ास यहाँ बताना चाहूँगी कि पारद के हनुमान जी भी लोग अपने घरों में, विशेषकर जिन लोगों की एक विशेष मनोकामना होती है, वो लोग अपने घर में स्थापित करते हैं और वाकई में पारद के हनुमान जी बहुत बहुत काम करते हैं। जब आप पारद के हनुमान जी अपने घर में स्थापित करते हैं तो आप देखेंगे कि आपको बहुत सारी जो है पॉजिटिव एनर्जी घर में, किसी भी तरह का वास्तु दोष पारद के हनुमान जी रखने से ख़त्म हो जाता है। आपको कोई घर में मॉडिफिकेशन कराने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि उनकी ऊर्जा बहुत हाई होती है। लेकिन जब उनकी स्थापना है तो प्रॉपर आप स्थापना करें, पूर्णिमा के दिन ही स्थापना करें तो ज़्यादा अच्छा होगा, उससे आपको बहुत जो है बहुत बहुत आपको फ़ायदा मिलेगा।
ये शोभा साहू जी ने पूछा है मेरा कार्ड लीजिए मैम। देखिए ये क्वेश्चन स्पष्ट पूछिए, ये इस तरह से मैं क्वेश्चन नहीं ले पाऊंगी। आप क्या जानना चाहते हैं, मेरा कार्ड लीजिए। ये जनरल रीडिंग नहीं है शोभा, आप इसमें जो है मुझसे अपना एक, एक स्पेसिफिक क्वेश्चन पूछिए, कोई भी एक प्रश्न। और आज मैं वो क्वेश्चन जो लोग लेते हैं, जो कहते हैं कि फाइनेंशियल कंडीशन कब तक ठीक होगी, उसकी बजाय आप पूछिए मैं जो काम करता हूँ इसमें कैसे इम्प्रूवमेंट होंगे, क्या इम्प्रूवमेंट होंगे, कब होंगे, ये पूछिए। अपने काम के बारे में बताइए, ताकि यहाँ आप जब टैरो से पूछ रहे हैं तो आप स्पष्ट पूछ सकें। मैंने आपको कुछ रेमेडी बता दी है, जैसे पारद के हनुमान जी, और आप कल किस तरह से कर सकते हैं, बजरंग बाण का पाठ कर सकते हैं और आप हनुमान चालीसा का पाठ कर सकते हैं। शत्रुओं को जिनकी प्रॉब्लम होती है, खास करके कई लोग होते हैं जो मुझे कहते हैं कि हमें बड़ी नेगेटिव ऊर्जा है या हमारे आसपास जो है शत्रु बहुत हैं, तो क्या करना है? तो आपको करना है सरसों के तेल का दिया जलाना है हनुमान जी के सामने, ये आपकी शत्रुओं से रक्षा करेगा। पारद के हनुमान जी रखने से एक फ़ायदा और होता है, पितृदोष जिन लोगों को होता है पितृदोष, यदि पारद के हनुमान जी की आप डेली पूजा कर रहे हैं, रोज़ आराधना कर रहे हैं, तो आपकी कुंडली के पितृदोष भी खत्म हो जाते हैं। ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, क्योंकि आप शेयर करेंगे तो।